Hello guys, welcome back another special episode में आप लोगों का स्वागत है। एंड आज के इस वाले एपिसोड के अंदर हम लोग जानेंगे future trade क्या है एंड future trade करके आप लोग किस तरीके से डेली का टेन डॉलर से लेकर हंड्रेड डॉलर अर्न कर सकते हैं या फिर उससे भी ज़्यादा यहाँ पर अर्न कर पाएंगे। और अगर आप लोगों ने future trade करने का मन बना ही रखा है तो यहाँ पर आपको रिस्क फैक्टर को भी ध्यान में रखना होगा, क्योंकि अगर आप लोग प्रॉफिट कर सकते हैं तो वहाँ पर आप लॉस भी कर सकते हैं। लेकिन इस वाली वीडियो के अंदर आप लोगों के साथ मैं जो स्ट्रेटेजी शेयर करने वाला हूँ इसके थ्रू आप लोग लॉस होने से भी बच पाएंगे और यहां पर आप लोग एक मोटा पैसा भी कमा पाएंगे। लेकिन ध्यान रखना है, अगर आप लोग इस वीडियो के किसी भी पार्ट को मिस करते हैं, स्किप करते हैं, तो यहां पर आप लोगों को लॉस होने के भी चांसेस रहेंगे। और आप लोग के साथ अभी जो मैं प्रूफ शेयर कर रहा हूँ ये हमारे मेंबर्स के प्रूफ है, जो कि यहाँ पर डेली का future trade करके काफी अच्छा खासा प्रॉफिट भी जनरेट कर रहे हैं। एंड आने वाले टाइम के अंदर भी मैं आप लोगों के साथ future trade को लेकर काफी ट्रिक्स एंड टिप्स भी शेयर करने वाला हूँ, जहां पर आप लोग विदाउट रिस्क के future trade कर पाएंगे। और अगर आप लोग इनिशियल स्टेज पर है, यानी आपके पास किसी भी तरीके इन्वेस्टमेंट करने को नहीं है, तो आप लोग हमारे एयर ड्रॉप चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिलेगा। साथ में हमारे Main Telegram channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, सारे अपडेट्स आप लोगों को वहां पर टाइम टू टाइम शेयर कर दिए जाते रहते हैं। और अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज की हमारी इस वीडियो की तरफ। अभी हम लोग आ चुके हैं पीसी की स्क्रीन के ऊपर एंड आप लोगों ने एक चीज़ ज़रूर नोट की होगी, इंडिया के मोस्टली जितने भी एक्सचेंजेस हैं वहां पर आपको future trading का फीचर नहीं मिलता है। तो आपको अगर future trade करना है तो आपको सबसे पहले ये देखना होगा आपको future trading यानी डेरिवेटिव फीचर किन किन एक्सचेंजेस के ऊपर मिलता है। तो ये चीज़ चेक करने के लिए आप लोग हेल्प ले सकते हैं कॉइन मार्केट कैप की। अभी मैं आ चुका हूँ कॉइन मार्केट कैप के ऊपर। आने के बाद यहाँ पर आपको एक एक्सचेंजेस का सेक्शन देखने को मिलेगा, इसके अंदर आप लोगों को चले आना है डेरिवेटिव्स के अंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने वो वो एक्सचेंजेस के लिस्ट आ चुके हैं जहां पर आप लोग future trade कर सकते हैं। सबसे पहला नेम Binance, Okex, coin tiger. तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो भी एक्सचेंज पे आप लोग future trade करना पसंद करते हैं। मैं personally Binance and Kucoin exchange को यूज़ कर रहा हूँ काफ़ी लॉन्ग टाइम से। एंड अगर अभी तक आप लोगों ने binance के अंदर अकाउंट नहीं बनाया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, जाकर जरूर से बना लीजिए। अकाउंट बनाना बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। दोस्तों अभी मैं आ चुका हूँ binance के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर एंड आप लोग यहाँ पर अभी जितने भी फीचर्स देख पा रहे हैं ये सभी फीचर आपको binance मोबाइल एप्लीकेशन पर भी देखने को मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि जो फीचर मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ वो मोबाइल के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगा, नहीं, बिल्कुल सेम रहेगा। तो आप यहाँ पर जितने भी फीचर मैं बता रहा हूँ उनको मोबाइल के ऊपर भी आराम से यूज़ कर पाएंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको binance एप्लीकेशन पर आना है एंड यहाँ पर आपको वॉलेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको binance के अंदर अपने वॉलेट के ऊपर आ जाना है एंड आने के बाद आपको अपने binance के अंदर कुछ फंड deposit कर लेना। अब ये फंड कितना भी हो सकता है, जितना भी आप लोग future trade करना चाहते हो उतना फंड यहाँ पर आप लोग deposit कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को binance के अंदर deposit करना नहीं आ रहा तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दूंगा, उस वीडियो को जाकर जरूर देख लीजिएगा, जहां पर मैंने पी टू पी फीचर का यूज करते हुए आपको बताया किस तरीके से आप लोग एक्सचेंजेस के ऊपर एड मनी कर सकते हैं।
आप लोगों के साथ मैं अपना दोस्तों फंड तो यहाँ पर शेयर नहीं कर सकता, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसे हाइड करके रखा है। आप लोग एक बार binance के ऊपर अपना फंड deposit कर लेते हैं, then उसके बाद आपको वॉलेट के ऊपर आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको एक ट्रांसफर का ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस। इस ट्रांसफर फीचर के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे then आप लोगों के सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जहाँ पर आप लोगों ने जो भी फंड deposit किया होगा उसको आपको फ्यूचर अकाउंट में भेजना होगा। तो ऊपर आपको यहाँ पर फिएट या फिर स्पॉट वॉलेट को सेलेक्ट कर लेना है, जहां पर भी अगर आप लोगों ने पी टू पी की हेल्प से एड मनी की होगी या फिर अगर आपके पास पहले से यू एस डी टी आपके अकाउंट में है तो वो आपको स्पॉट के अंदर होगा। आप फ्रॉम के अंदर फिएट एंड स्पॉट को सेलेक्ट करना, टू के अंदर आप लोगों को यू एस डी एम फ्यूचर्स को सेलेक्ट कर लेना है। अब आप ये सोचेंगे कि कोइन एम फ्यूचर्स को हम क्यों सेलेक्ट नहीं कर सकते। कोइन एम फ्यूचर के अंदर आप लोग future trade तभी कर पाओगे जब आपके पास वो पर्टिकुलर कोइन रहेगा। अगर आप लोग इथीरियम के ऊपर future trade कर रहे हैं तो उस टाइम पर आपके अकाउंट में इथीरियम होगा, तभी आप लोग future trade कर पाएंगे। लेकिन यू एस डी एम फ्यूचर के केस के अंदर आपके अकाउंट में सिर्फ यू एस डी टी होना चाहिए और आप लोग यू एस डी टी से किसी भी कॉइन के ऊपर future trade कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं यू एस डी एम फ्यूचर्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ। कॉइन के अंदर यहाँ पर मैं यू एस डी टी एंटर कर लेता हूँ। मेरे अकाउंट के अंदर नाइन्टी यू एस डी टी अभी है। अपने स्पॉट अकाउंट से मैं नाइन्टी यू एस डी टी अपने यू एस डी एम फ्यूचर्स में भेज देता हूँ एंड यहाँ पर ट्रांसफर हो चुका है सक्सेसफुल। अभी आप लोगों को दोस्तों यहाँ पर फ्यूचर्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। फ्यूचर्स के ऊपर आप लोग आ जाइएगा एंड आने के बाद अभी आप लोग मेरा फ्यूचर वॉलेट बैलेंस देख सकते हैं। मेरे अकाउंट के अंदर अभी एक सौ पाँच डॉलर है एंड अभी आप लोग future trade करने के लिए रेडी हैं। अगर आप लोग मोबाइल के अंदर कर रहे हैं तो आपको मोबाइल के अंदर वॉलेट के लेफ्ट के अंदर फ्यूचर्स का एक फीचर देखने को मिलेगा और अगर आप लोग पी सी के ऊपर कर रहे हैं तो पी सी के अंदर आपको डेरिवेटिव्स के अंदर चले जाना है। डेरिवेटिव्स के अंदर आपको यू एस डी एम फ्यूचर्स के अंदर चले जाना है या फिर आप लोग binance फ्यूचर ओवरव्यू के ऊपर भी जा सकते हैं। यहाँ पर आपको मैंने ऑलरेडी कॉइन एम फ्यूचर के बारे में बता दिया है, तो हमें यू एस डी एम फ्यूचर के अंदर ट्रेड करना है तो आपको यहाँ पर यू एस डी एम फ्यूचर्स के ऊपर क्लिक कर देना है। लेकिन मोबाइल यूजर्स को डायरेक्टली फ्यूचर्स का फीचर मिलेगा। डायरेक्टली उस पर क्लिक करने के बाद आप लोग इस तरीके के इंटरफेस के ऊपर चले आएंगे। अभी आप लोग क्लियरली देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे लेफ्ट साइड के अंदर चार्ट खुला हुआ है बी टी सी का। आप लोग जिस भी कॉइन के ऊपर future trade करना चाहते हैं उसे यहाँ पर आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। लाइक अगर आप लोग इथीरियम के ऊपर future trade करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोग इथीरियम को सर्च करना, यहाँ पर इथीरियम यू एस डी टी परपेचुअल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर फिर आप इथीरियम के ऊपर future trade कर सकते हैं। और इसी तरीके से अगर आप लोग किसी दूसरे कॉइन के ऊपर future trade करना चाहते हैं, लाइक सोल मैंने सर्च किया तो सोल यू एस डी टी के पेयर के अंदर परपेचुअल के अंदर आपको चले जाना है एंड इसे सेलेक्ट कर लेना है। तो अभी जो चार्ट है वो हमारा सोल का यहाँ पर ओपन हो चुका है। दोस्तों आप लोग जिस भी कॉइन के ऊपर future trade करना चाहते हैं सबसे पहले तो उसको आप लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और अभी आपको इसका करंट प्राइस देखने को मिल रहा होगा, सोल का करंट प्राइस एक सौ चौदह डॉलर के अराउंड अभी चल रहा है। अब समझते हैं इंपॉर्टेंट चीज जिसमें अक्सर लोगों को मैंने गलती करते हुए देखा और वो है बाय लॉन्ग।
लोग buy long and sell short को नहीं समझ पाते हैं। देखिए दोस्तों, बिल्कुल सिंपल है, जिस भी पर्टिकुलर आपने कॉइन को सेलेक्ट किया है, अगर आपको ये लगता है कि ये आने वाले कुछ टाइम के अंदर, वो टाइम हो सकता है एक मिनट, पंद्रह मिनट, आधे घंटा, एक घंटा, एक दिन, तो उस टाइम फ्रेम के अंदर आपको लगता है कि ये पर्टिकुलर कॉइन ऊपर जाने वाला है, तो उस केस में आपको लॉन्ग करना होगा। लॉन्ग करने के मतलब से ही आपको समझ आ रहा है, लॉन्ग यानी आपको अप डायरेक्शन के अंदर इंडिकेट कर रहा है। सिमिलरली अगर आपने जिस भी कॉइन को सेलेक्ट किया है, ये कॉइन अगर आपको लगता है आने वाले टाइम के अंदर डाउन जाने वाला है, तो इस केस के अंदर आप लोग इसे सेल या फिर शॉर्ट कर सकते हैं। बिल्कुल सिंपल सा फंडा है। अगर आपको लगता है कोई कॉइन ऊपर जाने वाला है तो आप लोग उसे लॉन्ग कर दीजिए, और अगर आपको लगता है कोई कॉइन नीचे जाने वाला है तो उसे आप लोग शॉर्ट कर दीजिए। ध्यान देने वाली बात यह है कि आपने एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर ये सोचकर लॉन्ग कर दिया कि ये कॉइन का प्राइस ऊपर जाने वाला है, और अगर उस कॉइन का प्राइस उस पॉइंट से नीचे जाता है तो यहाँ पर आपको दोस्तों लॉस होगा। इसी तरीके से अगर आप लोगों ने किसी कॉइन का डाउन सोचकर उसे शॉर्ट कर दिया और अगर वो कॉइन वहां से ऊपर चला जाता है, यानी आपकी प्रेडिक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में चला जाता है, तो यहाँ पर आपको लॉस होगा। तो ये चीजें आपकी क्लियर हो चुकी है गाइस। अब हम लोग समझते हैं लेवरेज क्या है। future trading अगर आप लोग कर रहे हैं तो आपको लेवरेज के बारे में पता होना चाहिए। अक्सर मैंने लोगों को देखा है कि लोग fifty x, hundred x leverage लेकर फ्यूचर में ट्रेड करते हैं। ऐसे लोग बहुत कम टाइम तक ही प्रॉफिट कर पाते हैं, उसके बाद उनका लॉस होना शुरू हो जाता है। तो आपको लीवरेज कैसे सेलेक्ट करना है और लीवरेज आखिर है क्या, इसको हम लोग एक चार्ट से समझते हैं। तो मैं फटाफट से एक शॉर्ट चार्ट बनाकर आपको बता देता हूँ। एक कॉइन है जिसकी वैल्यू है टेन डॉलर और आपके पास आपके स्पॉट वॉलेट के अंदर hundred dollar U S D T रखा हुआ है। तो आप खुद ये बताइए कि आप अपने हंड्रेड डॉलर से कितने कॉइन्स को बाय कर पाएंगे। सिंपल सा है, अगर आप हंड्रेड को डिवाइड कर देते हैं टेन से तो आपको पता लग जाएगा आप यहाँ पर टेन कॉइन्स को दोस्तों बाय कर पाएंगे, राइट। अब बात करते हैं फ्यूचर की, जहां पर मेरे पास मेरे फ्यूचर वॉलेट के अंदर हंड्रेड डॉलर का यू एस डी टी रखा हुआ है। अब जैसा कि आपको पता है कि फ्यूचर्स के अंदर आपको लेवरेज मिलता है, जैसे two x leverage, five x leverage, ten x leverage, ठीक है। तो ऐसे करते करते आप twenty x, fifty x, hundred x या फिर उससे भी ज़्यादा एक्स तक जा सकते हैं। तो अभी ये लेवरेज क्या है, देखो गाइस, मेरे पास मेरे फ्यूचर वॉलेट के अंदर हंड्रेड डॉलर का फंड है, इसे मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ लेवरेज से। हमेशा जब भी आपको कैलकुलेशन करनी होगी तो आप इसी कैलकुलेशन का यूज़ करते हुए चीज़ों को समझ सकते हैं। मेरे पास हंड्रेड डॉलर के जो यू एस डी टी थे, मैंने इसको लेवरेज के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। अभी यहाँ पर मेरे पास आ चुके हैं टू हंड्रेड डॉलर। अब आप जब दोस्तों future trade करेंगे तो आप टू हंड्रेड डॉलर में ट्रेड ले पाएंगे, यानी आपको टू हंड्रेड डॉलर पे अब जितना भी प्रॉफिट होगा वो आपको आपके प्रॉफिट में दे दिया जाएगा। लेकिन अगर आपको टू हंड्रेड डॉलर पे जितना भी लॉस होगा उसमें से जितना भी आपका माइनस होगा वो आपका आपके हंड्रेड डॉलर से माइनस होगा। मेरे पास जो हंड्रेड डॉलर है, मैंने दोस्तों लेवरेज ले लिया टेन एक्स का, राइट, तो ये मेरा बन गया एक हज़ार डॉलर।
अभी मेरे पास एक हज़ार डॉलर की पावर है, आपके पास इनिशियली फंड कितना था, हंड्रेड डॉलर का, राइट, और आपने टेन एक्स लीवरेज लिया। अब ये लीवरेज दोस्तों जो है वो आपको प्रोवाइड करते हैं एक्सचेंज वाले, जितने भी क्रिप्टो एक्सचेंज होते हैं। अब ये क्या करते हैं, आपने जब टेन एक्स लीवरेज लिया तो आपका टोटल फंड की जो पावर है वो बन चुकी है वन थाउजेंड डॉलर की। इसमें से दोस्तों आप अपने हंड्रेड डॉलर साइड रखो एंड नौ सौ डॉलर जो है ये दिए हैं आपको एक्सचेंज ने, जैसा कि मैंने आपको बताया। अभी हम लोग एक एग्जांपल से समझने वाले हैं कि आप अगर हंड्रेड डॉलर से स्टार्ट करते हैं तो आप कितने लेवरेज पे कितना प्रॉफिट और लॉस करेंगे। दोस्तों यहाँ पर मानकर चलो मेरे पास हंड्रेड डॉलर है और यहाँ पर जो मैं लेवरेज यूज़ कर रहा हूँ वो है टेन एक्स का। तो यहाँ पर जो मेरी टोटल पावर बनी है वो बनी है वन थाउजेंड डॉलर की। अभी दोस्तों यहाँ पर जो मैं future trade करने वाला हूँ वो एक ऐसे कॉइन पे कर रहा हूँ जिसमें से एक कॉइन की जो वैल्यू है वो है टेन डॉलर की। अभी आप लोग ये बताओ कि जो हमारे पास एक हज़ार डॉलर है इसमें आप लोग कितने कॉइन्स बाय कर सकते हो जहां एक कॉइन की वैल्यू दस डॉलर है। बिल्कुल सिंपल है, सौ कॉइन्स को आप बाय करेंगे। कैसे निकाला, जो भी आपके पास दोस्तों यहाँ पर टोटल पावर बनी है यानी टोटल जो फंड है उसको आप डिवाइड कर दो जो भी कॉइन की वैल्यू है, राइट। तो अभी हमारे पास आ चुके हैं हंड्रेड कॉइन्स। मैं जो future trade करने वाला हूँ वो करने वाला हूँ हंड्रेड कॉइन्स के ऊपर। अभी मैं आप लोगों के साथ दो सिनेरियो शेयर करने वाला हूँ, जहां पर पहले सिनेरियो के अंदर हम लोग ये मानेंगे मैंने एक ऐसा कॉइन सेलेक्ट किया जिसकी वैल्यू टेन डॉलर है और यहाँ पर मैं अपना हंड्रेड डॉलर का फंड यूज करते हुए टेन एक्स लीवरेज लेने वाला हूँ। और यहाँ पर हम ये देखेंगे अगर हमारी प्रेडिक्शन सही होती है तो हमें कितना प्रॉफिट होगा, अगर हमारी प्रेडिक्शन यहाँ पर गलत होती है तो हमें यहाँ पर कितना लॉस होगा। पहले सिनेरियो के अंदर मैं लॉन्ग की प्रेडिक्शन कर रहा हूँ, यानी इसका प्राइस ऊपर जाने वाला है। तो यहाँ पर मैं एरो बना देता हूँ ऊपर का। टेन डॉलर का कॉइन अगर टेन पॉइंट फाइव डॉलर पर आ जाता है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं हमें ज़ीरो पॉइंट फाइव डॉलर का हर एक कॉइन के ऊपर प्रॉफिट हुआ है। और हमारे पास टोटल कॉइन्स कितने थे, हंड्रेड कॉइन्स। तो आप इसे ज़ीरो पॉइंट फाइव को सिंपल सा हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो गाइस। तो अभी आपके पास जो वैल्यू निकल के आ रही है वो है फिफ्टी डॉलर की, यानी आपको यहां पर पचास डॉलर का प्रॉफिट हो गया। बिल्कुल सिंपल है, जहां पर आपने हंड्रेड डॉलर इन्वेस्ट किया था और आपको पचास डॉलर का प्रॉफिट हुआ, यानी टोटल आपका बैलेंस अब बन चुका है फ्यूचर वॉलेट का डेढ़ सौ डॉलर का। तो आपने यहाँ पर पचास डॉलर कमा लिए हैं। अब हम लोग बात करते हैं सेकंड सिनेरियो के, जहां पर अगर हमारी प्रेडिक्शन गलत हो जाती है तो हमें लॉस कितना होगा।
मान के चलो यही कॉइन है और मैंने इस पर प्रेडिक्शन किया कि लॉन्ग जाएगा। गाइस ये लॉन्ग के प्रेडिक्शन मैंने इस पर कर दी है और अगर ये कॉइन टेन डॉलर से चला गया नाइन पॉइंट फाइव, यानी मेरी प्रेडिक्शन हो चुकी है गलत, तो इस केस में हमारा जो लॉस है वो है माइनस जीरो पॉइंट फाइव और इस माइनस जीरो पॉइंट फाइव को आप मल्टीप्लाई करो हंड्रेड से। अब ये हंड्रेड है क्या? ये हंड्रेड है कॉइन्स, राइट। आपने जो भी आपके पास जितना भी टोटल लेवरेज लेने के बाद टोटल अमाउंट बना, उससे आपको जितने भी कॉइन्स मिल रहे हैं उस कॉइन को यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर मेरा बन जाता है final amount minus fifty dollar. तो अभी इस केस में क्या हुआ कि आपके पास सौ डॉलर थे तो उसमें पचास डॉलर आपके गए, यानी आपका जो नेट अमाउंट बचेगा वॉलेट में वो बचेगा फिफ्टी डॉलर का, पचास डॉलर आपके वॉलेट में ही बचेगा। अभी बात करते हैं कि हाई लेवरेज लेना रिस्की क्यों रहता है। मानकर चलो मेरे पास सौ डॉलर थे और इस केस के अंदर मैंने ले लिया ट्वेंटी एक्स का लेवरेज। अभी मेरे पास बन चुके हैं टोटल पावर दो हज़ार डॉलर की, यानी दो हज़ार डॉलर तक की मैं यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकता हूँ फ्यूचर में। सेम केस मानते हैं, एक कॉइन था जिसकी वैल्यू है टेन डॉलर, यहाँ पर इसको डिवाइड कर दो तो आपको पता लगेगा इस बार आप लोग दो सौ कॉइन्स को बाय कर पाएंगे। इस बार भी हम लोग दो कंडीशंस बनाएंगे जहां पर हम लोग एक लॉन्ग की करेंगे और एक शॉर्ट की करेंगे, जहां पर अब हम लोग पता करेंगे अगर हम लोग ट्वेंटी एक्स लेवरेज लेते हैं तो हमारा क्या सामान बचता है क्या नहीं बचेगा। पहली कंडीशन में आपने लॉन्ग की प्रेडिक्शन की और कॉइन रियल के अंदर अप जा रहा है और इसने टेन डॉलर से चला गया ये टेन पॉइंट फाइव डॉलर और इसने पर कॉइन प्रॉफिट कितना हो रहा है हमें जीरो पॉइंट फाइव डॉलर का। अब इस जीरो पॉइंट फाइव डॉलर का आप लोग मल्टीप्लाई कर दो गाइस दो सौ कॉइन से। दो सौ इस बार कॉइन्स क्यों है? क्योंकि हम लोग इस बार ट्वेंटी एक्स लेवरेज ले रहे हैं। अभी आप ये देखो इस बार हमें यहाँ पर प्रॉफिट कितना हो रहा है। अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता लगेगा हंड्रेड डॉलर इस बार हमारा प्रॉफिट बन रहा है। यानी आपके पास पहले था वॉलेट के अंदर हंड्रेड डॉलर, ये हंड्रेड है गाइस, ठीक है, तो आपको इसमें प्रॉफिट बना हंड्रेड डॉलर का, यानी आपको जो सीधा सीधा टोटल आपका वॉलेट बैलेंस बन गया दो सौ डॉलर का। अभी हम एक कंडीशन लेते हैं गाइस जहां पर अगर हमारी प्रेडिक्शन गलत होती है, मानकर चलो मैंने लॉन्ग की प्रेडिक्शन की और एक जो कॉइन था जिस पर मैंने future trade किया अगर वो डाउन चला गया और ये दस डॉलर से चला गया नौ पॉइंट पाँच डॉलर, तो यहाँ पर मुझे हर एक कॉइन पे लॉस हो रहा है जीरो पॉइंट फाइव डॉलर का। इसको आप लोग मल्टीप्लाई कर दो टू हंड्रेड, ये टू हंड्रेड क्या था? ये टू हंड्रेड था हमारा टोटल कॉइन्स। अभी जो फाइनल आपके पास दोस्तों रिजल्ट आएगा वो इस बार आएगा माइनस के अंदर, माइनस हंड्रेड डॉलर। अगर प्रेडिक्शन आपकी गलत होती है इतने लेवरेज लेने पर तो आपका फंड हो जाएगा साफ। अभी आप लोग अच्छे से समझ चुके हैं लेवरेज कैसे वर्क करता है, कितना लेवरेज आपको लेना चाहिए और लेवरेज आपके प्रॉफिट को कैसे इंपैक्ट करता है, आपके फंड को कैसे इंपैक्ट करता है, राइट। सो अभी हमने लेवरेज की बात कर ली, उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को मार्जिन मोड का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर आप लोग आइसोलेटेड देख पा रहे हैं। चलिए मैं इसको एक बार ओपन करता हूँ।
ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शंस आते हैं, एक क्रॉस आता है, एक आइसोलेटेड आता है। पहले हम लोग बात करते हैं आइसोलेटेड की। पहले आप लोग मेरा फ्यूचर वॉलेट बैलेंस देख सकते हो, मेरे अकाउंट के अंदर one zero four U S D T है। आप मान के चलो हंड्रेड डॉलर मेरे अकाउंट के अंदर है और मैंने यहाँ पर फिफ्टी डॉलर के अंदर गाइस फ्यूचर में पोजीशन ओपन कर दी। अभी आप ये देखो, मैंने अपने फ्यूचर वॉलेट का फिफ्टी परसेंट पोजीशन ओपन में लगाया है। लाइक वो हो सकता है लॉन्ग भी हो सकता है, शॉर्ट भी हो सकता है। मैं मानता हूँ मैंने कोई कॉइन पे लॉन्ग किया और अगर वो कॉइन डाउन चला गया, मेरी एक्सपेक्टेशन से उल्टा चला गया वो, तो उस केस में क्या होगा, डेफिनेटली आपका लॉस होना शुरू होगा। और लॉस कब तक होगा, जब तक आपने जो ट्रेड लगाई है, जितना आपने मार्जिन लिया, फिफ्टी डॉलर अगर लगाया है तो आपका वो फिफ्टी डॉलर जब तक जीरो नहीं हो जाता तब तक आपकी ट्रेड चलती रहेगी। जैसे ही आपका लॉस फिफ्टी डॉलर पे टच हो जाएगा तो आपका फंड साफ हो जाएगा। अब सेकंड सिनेरियो गाइस, बात करते हैं क्रॉस की। आखिर क्रॉस क्या है? अभी मेरे फ्यूचर वॉलेट का बैलेंस है हंड्रेड डॉलर, राइट। इस बार मैंने सेम फिफ्टी डॉलर को ही फ्यूचर के अंदर क्रॉस, इस बार क्रॉस सेलेक्ट करके यहाँ पर मैंने पोजीशन अपनी ओपन कर दी। वो पोजीशन लॉन्ग भी हो सकती है, शॉर्ट भी हो सकती है। अभी मानकर चलो मैंने लॉन्ग किया और अगर कॉइन डाउन चला गया, इस बार जो कंडीशंस है वो बिल्कुल बदल चुकी है, क्योंकि इस बार मैंने क्रॉस को सेलेक्ट किया है। अब क्रॉस सेलेक्ट करने से होगा क्या, आपकी ट्रेड तब तक चलती रहेगी जब तक आपका फ्यूचर वॉलेट बैलेंस जीरो नहीं हो जाता। आइसोलेटेड में क्या रहता था, आप लोगों ने एक फिक्स अमाउंट लॉन्ग या शॉर्ट क्या रहता था, आपका जो लॉस होगा वो फिक्स अमाउंट से ही होगा, ना कि आपके फ्यूचर वॉलेट से। लेकिन क्रॉस में क्या होता है, अगर आपकी प्रेडिक्शन अगर एक बार गलत चली जाती है, आपने लॉन्ग किया और प्राइस डाउन जा रहा है, तो आपका डाउन जाता रहेगा तब तक जब तक आपका फ्यूचर वॉलेट जीरो नहीं हो जाता। तो हमेशा ट्राई करना आइसोलेटेड को सेलेक्ट करके future trade करने का। अभी हम लोग प्रैक्टिकली ये सीखेंगे किस तरीके से future trade में ट्रेड को ओपन किया जाता है और अगर आपने एक बार ट्रेड को ओपन कर लिया तो उसे क्लोज कब करना है, एंड आपको future trade में जब भी आप ट्रेड ले रहे हो तो यहाँ पर आपको कितना लेवरेज लेकर चलना है और आपको अपने हर एक ट्रेड पर हमेशा स्टॉप लॉस जरूर यूज करना है। अगर आप स्टॉप लॉस यूज नहीं करते डेफिनेटली यहाँ पर आप लोगों को एक बिग लॉस हो सकता है। तो किस तरीके से हमें ट्रेड लेनी होती है, तो यहाँ पर आप लोगों को मैंने जैसा कि बताया कि आप लोग किसी भी कॉइन के ऊपर यहाँ पर future trade कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इथीरियम को सेलेक्ट कर लिया। अभी आप लोग देख सकते हैं इथीरियम का जो करंट प्राइस चल रहा है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा थ्री थाउजेंड ट्वेंटी वन या फिर ऊपर भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप लोगों को किसी पर्टिकुलर कॉइन के ऊपर ट्रेड लेना है फ्यूचर में तो यहाँ पर ट्रेड लेने के लिए आपको लिमिट, मार्केट, ये सब ऑप्शन देखने को मिलते हैं। उससे पहले आपको मैं रिकमेंड करना चाहूँगा कि लिवरेज कभी भी फाइव एक्स से ऊपर लेने का ट्राई ना करें, because अगर आप फाइव एक्स से ऊपर जाते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा रिस्क बना रहेगा, जैसा कि मैंने आप लोगों को पीछे एग्जाम्पल में ही बताया।
यहाँ पर जो मैं सजेस्ट करता हूँ वो है टू एक्स और फाइव एक्स। इतने लेवरेज पर ही आप लोग हमेशा फ्यूचर में ट्रेड करना, क्योंकि कई लोग ऐसा करते हैं कि उनको हाई लीवरेज की एक आदत हो जाती है और वो हाई लीवरेज पर ही फ्यूचर में ट्रेड लेते हैं। हालांकि वो शुरुआत में प्रॉफिट कमा लेते हैं, लेकिन कुछ टाइम के बाद जैसे उनका लालच बढ़ता है तो एक बड़ी अमाउंट future trade में हाई लीवरेज के साथ लगा देते हैं, जिससे कि लास्ट में कुछ नहीं बचता, वो एक बहुत बड़े लॉस में चले जाते हैं। तो इन चीज़ों का आपको हमेशा ध्यान रखना है। अगर आपको लगता है कि इथीरियम अपने लास्ट रेजिस्टेंस को सपोर्ट बना सकता है तो आपको एनालाइज करना आना चाहिए चार्ट। बाकी आप आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरे डिटेल में बताऊंगा सपोर्ट क्या है, रेजिस्टेंस क्या, हम पूरा डीप के अंदर इसे रिसर्च करेंगे। बाकी लिमिट यानी आपकी वो प्राइस जिस प्राइस पर आप उस पर्टिकुलर कॉइन को बाय करना चाहते हो। अभी मेरे को तीन हज़ार दस डॉलर में मिल रही इथीरियम, लेकिन मैं चाहता हूं कि भैया जब ये twenty nine hundred fifty dollar पे इथीरियम आ जाए तो मेरा ऑर्डर यहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाए, यानी मेरा ऑर्डर लग जाना चाहिए। मैंने दोस्तों यहाँ पर two nine five zero limit के ऊपर अपना ऑर्डर लगा दिया। अगर आप लोग नाइट के अंदर लिमिट लगाकर सो जाते हैं और अगर रात को आपका प्राइस हिट हो जाता है, अगर इथीरियम यहाँ पर टू नाइन फाइव जीरो आ जाता है तो आपका यहाँ पर ऑर्डर लग जाएगा। सेकंड सिनेरियो में क्या हो सकता है, इथीरियम यहाँ पर डाउन ना आकर डायरेक्टली यहीं से पंप हो जाएगा, राइट। तो उस केस में आपका यहाँ पर ऑर्डर नहीं लगेगा। अभी यहाँ पर आपको नेक्स्ट फीचर मिलता है मार्केट का। मार्केट में होता क्या है कि जो भी करंट प्राइस अभी चल रहा है जिस भी कॉइन का, उस करंट प्राइस के ऊपर आपका ऑर्डर लग जाता है। अभी यहाँ पर जैसे कि मैंने सेलेक्ट किया फिफ्टी परसेंट, तो मेरे बैलेंस का fifty percent five x leverage के ऊपर यहाँ पर अगर मैं लॉन्ग करता हूँ इंस्टेंट मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, ऑर्डर यहाँ पर मेरा लग जाएगा और नीचे यहाँ पर मुझे शो हो जाएगा मेरा कितना प्रॉफिट और कितना लॉस हो रहा है। तो जब भी आपको करंट प्राइस के ऊपर ट्रेड लेना हो तो आप यहाँ पर मार्केट का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन लिमिट अभी हम लोग बात कर रहे हैं। साथ में यहाँ पर लिमिट के अंदर नीचे आपको टेक प्रॉफिट स्टॉप लॉस देखने को मिल जाता है। हालांकि आप लोग मार्केट से भी करेंगे तो भी यहाँ पर आप लोग टेक प्रॉफिट स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अब ये क्यों ज़रूरी है? फॉर एग्जाम्पल आप लोगों ने इथीरियम को तीन हज़ार डॉलर पे लॉन्ग या फिर शॉर्ट करा है, तो यहाँ पर टेक प्रॉफिट और स्टॉप लॉस कैसे काम करता है? मानकर चलो अगर आप लोगों ने इथीरियम को लॉन्ग किया है यानी ऊपर जाने की प्रेडिक्शन किया है, तो यहाँ पर आपको टेक प्रॉफिट में वो अमाउंट सेट करना है जहां पर आप अपना प्रॉफिट बुक करना चाहते हो। तीन हज़ार पे आपने एंट्री लिया तो मैं चाहता हूं कि जैसे Ethereum thirty one hundred dollar touch करे मेरा ऑर्डर क्लोज हो जाना चाहिए, मैं इससे ऊपर ज़्यादा लालच नहीं करना चाहता। सिमिलरली स्टॉप लॉस लॉस को स्टॉप करने के लिए यूज़ किया जाता है और स्टॉप लॉस हमेशा कंडीशन के हिसाब से लगाया जाता है। अगर आप लोग बाय या लॉन्ग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस हमेशा नीचे लगेगा और अगर आप लोग शॉर्ट या फिर सेल कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस हमेशा ऊपर लगेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए और स्टॉप लॉस हमेशा लॉस को स्टॉप करने के लिए लगाया जाता है। अभी मुझे स्टॉप लॉस को कैसे लगाना है, तो यहाँ पर आपको वो अमाउंट एंटर करना है जहां पर इथीरियम नीचे जाए तो आपको एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर आपका ऑर्डर क्लोज हो जाए। तो यहाँ पर मैंने two nine seven zero dollar के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया, यानी जब भी इथेरियम का प्राइस नीचे जाता है, मेरी प्रिडिक्शन के गलत डायरेक्शन में जाता है, तो उस टाइम पर जैसे इथेरियम इतने प्राइस पर आएगा तो मेरा ऑर्डर ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा। अभी कुछ लोगों के मन में हो सकता है कि हम स्टॉप लॉस यूज ना करें तो क्या होगा। अगर आप स्टॉप लॉस यूज नहीं करते, अगर मार्केट में एकदम से बहुत बड़ा डंप देखने को मिल जाता है, लाइक यहाँ पर इथेरियम तीन हज़ार डॉलर से छब्बीस सौ डॉलर आ जाए, पच्चीस सौ डॉलर आ जाए, तो उस टाइम पर आपका सारा फंड साफ हो जाएगा। अगर स्टॉप लॉस लगा होगा तो ऑटोमेटिकली आपका स्टॉप लॉस हिट होते ही आपका जितना भी फंड आपका ट्रेड में लगा होगा उसमें से आपका कुछ लॉस माइनस होकर बाकी का सारा फंड आपको आपके फ्यूचर वॉलेट में मिल जाएगा। अभी मैं आप लोगों को लाइव अपनी ट्रेड ओपन करके बताता हूँ किस तरीके से यहाँ पर आपको ट्रेड को ओपन करना है। दोस्तों यहाँ पर मैं मार्केट को सेलेक्ट करना चाहूँगा क्योंकि मैं करंट प्राइस के ऊपर ही यहाँ पर अपनी एंट्री लूँगा, क्योंकि लिमिट के अंदर कभी कभी टाइम लग जाता है because वो प्राइस हिट नहीं होता है। तो तो यहाँ पर मार्केट को सेलेक्ट किया मैंने और यहाँ पर मैं पच्चीस परसेंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड लेवरेज मेरा रहेगा five X. Take profit stop loss ज़रूर लगा लीजिएगा और अभी के लिए यहाँ पर मैं टेक प्रॉफिट स्टॉप लॉस नहीं लगा रहा हूँ, आप लोग ज़रूर लगा कर रखिएगा। उसके बाद बाय लॉन्ग और शॉर्ट हम समझ चुके हैं अच्छे से। तो यहाँ पर मेरे को ऐसा लग रहा है कि इथेरियम अभी यहाँ से डाउन आ सकता है, तो यहाँ पर मैं सेल कर देता हूँ। तो यहाँ पर मेरा ऑर्डर देख सकते हो सबमिट हो चुका है। अभी तुम लोग देख सकते हो मेरा पोजीशन यहाँ पर ओपन हो चुका है एंड यहाँ पर पी एन एल यानी प्रॉफिट एंड लॉस आपको देखने को मिलेगा। अभी ग्रीन कलर में दिख रहा है तो ये मेरा प्रॉफिट है, यानी zero point zero four dollar मैंने प्रॉफिट किया है। और अगर रेड में आपको दिखता है तो यानी वो आपका लॉस है और जो भी प्रॉफिट लॉस होगा वो आपके मार्जिन से माइनस होगा। मार्जिन वो अमाउंट है जो आपके टोटल आपने बैलेंस यहाँ पर लगाया है। मेरे पास कितना था, अप्रोक्स हंड्रेड डॉलर, तो उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी ट्वेंटी फाइव डॉलर यहाँ पर मेरा लग चुका है। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को एक डिसेंट प्रॉफिट हो जाता है तो आपको अपनी ट्रेड को क्लोज कैसे करना है, तो ट्रेड क्लोज करने के लिए यहाँ पर आपको क्लोज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अभी हालांकि मुझे यहाँ पर मेरी स्क्रीन पर पूरा शो नहीं हो रहा, आप यहाँ अगर पीसी से करेंगे तो आपको यहाँ पर क्लोज का ऑप्शन शो हो जाएगा, या फिर आप लोग क्लोज ऑल पोजीशंस के ऊपर क्लिक करके भी अपने प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं। अभी मैं क्लोज ऑल के ऊपर क्लिक करता हूँ, कंफर्म के ऊपर क्लिक करता हूँ, मेरी जो पोजीशन अभी ओपन थी वो यहाँ पर क्लोज हो चुकी है और जो भी प्रॉफिट था zero point zero five dollar वो मेरे यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो यहाँ पर जब भी आप future trade करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर एक छोटी सी फी पे करनी पड़ती है। सो I hope आप लोग अच्छे से समझ चुके हैं किस तरीके से आप लोगों को future trade करना है। और अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलता हूं दोस्तों आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।